Chapter 9 differential equation, question number 1, the integrating factor of the differential equation. ये हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन दी है, इसका हमने इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है। तो देखो कैसे करेंगे इसको इंटीग्रेटिंग फैक्टर। देखो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालने का फॉर्मूला होता है e raise to power integral p d x, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस डिफरेंशियल इक्वेशन को लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में रिड्यूस करना पड़ेगा। पहले लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन क्या होती है, d y by d x plus p y equal to q. अगर आप यहाँ पे ध्यान दो, d y by d x का कोफिशिएंट क्या है, कोफिशिएंट यहाँ पे, कोफिशिएंट मीन्स जैसे टू एक्स है ना, एक्स का कोफिशिएंट क्या है, टू है, तो यहाँ पे d y by d x का कोफिशिएंट वन है, क्योंकि कुछ भी नहीं इसके साथ लिखा ना, तो वन तो होगा। अब यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे d y by d x का कोफिशिएंट एक्स है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पहले इसको वन बनाना पड़ेगा। तो वन कैसे बनाएंगे, दोनों तरफ डिवाइड कर दो, divide both side by x से डिवाइड कर रहे हैं हम, तो एक्स से इसको डिवाइड करोगे ये कैंसिल हो जाएगा, ये बनेगा d y by d x, इसको एक्स से डिवाइड करोगे ये बनेगा two by x into y, और इसको एक्स से डिवाइड करोगे ये ऐसा बनेगा ना एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स, तो यहाँ पे क्या बचेगा, एक्स बचेगा, है ना। अब देखो, अब आप कंपेयर करो, पहले तो इंटीग्रेट इंटीग्रेटिंग फैक्टर का फॉर्मूला है e raise to power integration p d x. आप कंपेयर करो, यहाँ पे देखो p कितना है, p है हमारा टू बाई एक्स। अब आप इंटीग्रेटिंग फैक्टर का फॉर्मूला लगाओ, इसका फॉर्मूला है e raise to power p d x, p है हमारा two by x d x. अब ये टू आप बाहर निकाल दो पहले और इसकी इंटीग्रेशन कर दो। वन बाय एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है, वन बाय एक्स की इंटीग्रेशन लॉग एक्स। अब अगला स्टेप क्या करो, ये बन रहा है एन लॉग एम। देखो आपने ये फॉर्मूला पढ़ा है ना, एन लॉग एम होता है लॉग एम की पावर एन, तो ये बन जाएगा लॉग एक्स का स्क्वायर, है ना, ये बन गया ना। अब देखो आपने ये फॉर्मूला भी पढ़ा है, a log x to the base a, इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्स।
अगर यहाँ पे बेस दोनों सेम हो तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, x। जैसे देखो लॉग की जो बेस होती है ना वो e होती है, अगर नहीं लिखा हो तो लॉग की बेस e होती है। तो देखो जब ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है, आंसर क्या है, x, तो इस केस में आंसर क्या आएगा, x का स्क्वायर। ऐसा याद रख लो कि e और लॉग कैंसिल हो जाता है, बस इतनी सी बात याद रख लो, ठीक है। अगर फॉर्मूला नहीं याद करना, ये याद रखो e और लॉग कैंसिल हो जाता है। अब अगला क्वेश्चन आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमें क्या करना है, degree of the differential equation. इस Differential इक्वेशन की डिग्री निकालनी है। पहले तो आप देखो इसका ऑर्डर क्या है, क्योंकि ऑर्डर भी पूछ सकते हैं पेपर में आपको। ऑर्डर का मतलब होता है कि कितनी बार डिफरेंशिएट हो रहा है। जैसे देखो ये d y by d x है ना, ये कितनी बार डिफरेंशिएट हो रहा है, ये तो एक ही बार डिफरेंशिएट हो रहा है, है ना, क्योंकि एक ही बार डिफरेंशिएट हो रहा है, तो इसको ऑर्डर हो गया वन। अब आपने देखना है इसकी, इसी की डिग्री, इस पे डिग्री टू है, तो इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी, टू। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर टू भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो क्या दिया हुआ है, find the order and the degree of the differential equation. ये हमारे पास Differential इक्वेशन है, हमें इसका ऑर्डर और डिग्री फाइंड करना है। तो पहले आप देखो इसका हाईएस्ट ऑर्डर कितना है। हाईएस्ट ऑर्डर मीन्स कि कितनी बार डिफरेंशिएट हो रहा है ये। देखो इसका हाईएस्ट ऑर्डर टू है, इसका हाईएस्ट ऑर्डर कितना है, टू है, ये दो बार डिफरेंशिएट हो रहा है। अब इसकी डिग्री कितनी है, देखो जल्दबाजी में डिग्री फोर मत लिख देना, आपने डिग्री इसी की देखनी है, जिसका ऑर्डर देखा उसी की डिग्री देखनी है। अब आपने इसका ऑर्डर कितना देखा, टू ना, और इसकी डिग्री देखो कितनी है, इसकी डिग्री वन। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट। अब आ जाओ अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the general solution of the differential equation. इस Differential इक्वेशन का जनरल सोल्यूशन निकालना है। तो क्या करो, इसमें y वाले और x वाले एक तरफ कर लो, यहाँ पे वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म लगा दो, तो y वाले एक तरफ करो, ये बनेगा y dy अपॉन ये y प्लस टू इसके नीचे ले आओ, ये बनेगा y प्लस टू, फिर x वाले एक तरफ कर लो, x प्लस टू पहले यहाँ लिखो, dx को यहाँ ले आओ और अपॉन में ये x लिख दो। अब अगला स्टेप क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, तो ये बनेगा इंटीग्रेट बोथ साइड।
तो ये बनेगा y upon y plus two d y x plus two upon x d x. अब इसकी इंटीग्रेशन देखो कैसे करेंगे। आपने कुछ भी नहीं करना, जो चीज़ आपको डिनोमिनेटर में दिख रही है ना वही चीज़ आप न्यूमिनेटर में बनाओ। डिनोमिनेटर में क्या दिख रहा है आपको? डिनोमिनेटर में y plus two है, तो ऊपर भी y plus two बनाओ। तो देखो यहाँ पे हमने टू ऐड कर दिया और टू सब्ट्रैक्ट कर दिया, क्योंकि हमें सेम बनाना था तो हमने ये सेम बना दिया। और इधर भी ऐसा, इसको इसके नीचे x अपॉन x और इसको इसके नीचे two upon x d x. अब अगला स्टेप, इसको इसके नीचे y plus two upon y plus two और इसको इसके नीचे two upon y plus two d y. ये और ये कैंसिल होगा वन, ये बनेगा one into d x d x, ये टू बाहर आ जाएगा, यहाँ बचेगा one by x d x, ये और ये कैंसिल, ये बनेगा one into d y d y, और यहाँ से माइनस टू कॉमन आ जाएगा, ये बनेगा one upon y plus two d y is equal to d x की इंटीग्रेशन एक्स होती है, डी एक्स की इंटीग्रेशन एक्स और इसकी इंटीग्रेशन लॉग एक्स, ये बनेगा लॉग एक्स। डी वाई की इंटीग्रेशन वाई, इसकी हो जाएगी two log y plus two equal to x plus two log x plus c. ये हो गया हमारा question complete. Question number five देखो क्या दिया हुआ है, what is the general solution of the differential equation. हमें क्या करना है, इस डिफरेंशियल इक्वेशन का जनरल सोल्यूशन निकालना है। तो देखो कैसे करेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है log dy by dx is equal to two x plus y. देखो लॉग की डेफिनेशन आपने पढ़ी हुई है, log a to the base b equal to c हो। अगर हमारे पास क्या हो, log a to the base b equal to c हो, तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं a इक्वल टू बी की पावर c। ठीक है, दोबारा सुनो, अगर हमारे पास क्या दिया हो, log a to the base b equal to c, तो हम लिख सकते हैं a इक्वल टू बी की पावर c। ये डेफिनेशन होती है लॉग की। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे बेस आपको कुछ नहीं दिख रही होगी, हम आपको ना पहले रफ में समझाते हैं।
ऐसा क्वेश्चन है ना, देखो लॉग की जो बेस होती है ना वो ई होती है, अगर नहीं लिखी हो ना तो समझो ई है। अब क्या करो, सेम आप ये वाला यहाँ पे यूज करो। यहाँ पे देखो ए कितना है, ये ए है, ये बी है, ये सी है। मैं यहाँ लिख देता हूँ आपके लिए, ए यहाँ पे d y by d x, b यहाँ पे ई है और सी यहाँ पे टू एक्स प्लस वाई है। तो क्या लिखना है, ए, ए की ए इक्वल टू बी की पावर सी। ए कितना है, d y by d x equal to b की पावर सी, बी कितना है ई और सी कितना है टू एक्स प्लस वाई। तो यही सेम चीज़ यहाँ लिख दो, ये यहाँ पे e d y by d x equal to e raise to power two x plus y. अब नेक्स्ट स्टेप क्या करो, इनकी पावर्स को तोड़ो। देखो कैसे, ये बनेगा ई की पावर टू एक्स इंटू ई की पावर वाई। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करो, एक्स वाले और वाई वाले एक तरफ करो, dx को इधर ले आओ, ई वाई को इधर ले आओ, ये बनेगा d y upon E y और dx को इधर e two x d x. Next step क्या करो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, इसको ऊपर ले जाओ, इसकी इंटीग्रेशन क्या होगी, ई एक्स की इंटीग्रेशन ई एक्स होती है, तो ये सेम अपॉन में जो एक्स का कोफिशिएंट टू है वो नीचे लिख दो और प्लस सी। सेम इधर भी यही करो, e raise to power minus y की इंटीग्रेशन ई माइनस वाई और अपॉन में जो वाई का कोफिशिएंट है, वाई का कोफिशिएंट है माइनस वन, तो यहाँ लिख दो माइनस वन। ये माइनस ऊपर ले जाओ तो आंसर आ जाएगा minus e minus y e two x upon two plus c. ये आ गया हमारा required answer. Question number six देखो क्या दिया हुआ है, find the degree of the differential equation. इस डिफरेंशियल इक्वेशन की डिग्री निकालनी है। पहले तो ऑर्डर देखो क्या है इसका, आपने देखना है कि ये कितनी बार डिफरेंशिएट हो रहा है। यहाँ पे ध्यान दो, इसका ऑर्डर है टू। अब डिग्री कितनी होगी, अब यहाँ पे ना कुछ बच्चे गलती कर देते हैं, गलती ये करते हैं कि इसका आपने ऑर्डर देखा और इसी की डिग्री टू लिख देंगे, वो गलत हो जाएगा। क्यों गलत होगा, देखो अगर आप यहाँ पे ध्यान दो, यहाँ पे है sine d y by d x. देखो एक चीज याद रखो, साइन हो, कॉस हो, टैन हो, ई हो, लॉग हो, कोई भी हो, हर एक का एंगल जो है ना वो पॉलिनोमियल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? पॉलिनोमियल। मतलब जैसे देखो, मतलब साइन एक्स हो चलेगा, साइन वाई हो तो चलेगा, साइन एक्स क्यूब हो तो चलेगा, लेकिन अगर उसमें d y by d x आ जाए या d two y by d x square आ जाए तो उस केस में इसकी डिग्री नॉट डिफाइंड होती है। ठीक है, हमेशा याद रखो कि पॉलिनोमियल होना चाहिए। जैसे अगर आपके पास मान लो ऐसा हो जाए log d y by d x, तो इस केस में भी डिग्री नॉन डिफाइंड होगी। या ऐसा हो जाए e raise to power d square y upon d x square, इस केस में भी डिग्री नॉन डिफाइंड होगी। तो हमेशा याद रखो इनके जो एंगल होंगे वो पॉलिनोमियल्स होने चाहिए। पॉलिनोमियल्स मीन्स जो जिनकी डिग्री नेचुरल नंबर हो। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर सेवन देखो क्या दिया हुआ है, find the solution of the differential equation. हमें क्या करना है, इस डिफरेंशियल इक्वेशन का सोल्यूशन निकालना है। सोल्यूशन कैसे निकालेंगे, आपने क्या करना है, एक्स वाले और वाई वाले एक तरफ करने हैं। तो एक पहले एक्स वाले एक तरफ कर लो, एक्स को इधर ले आओ, कॉट वाई को इधर ले आओ, तो ये बनेगा डी एक्स अपॉन एक्स, और कॉट वाई को इधर ले आओ, ये बनेगा d y upon cot y. अब देखो वन बाय कॉट क्या होता है, वन बाय कॉट होता है tan, one by cot x क्या होता है टैन एक्स। तो ये बन जाएगा tan y d y equal to, इसको लिखो यहाँ पे भी वन बाय एक्स कर दो, one by x d x. अब दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो। टैन की इंटीग्रेशन होती है लॉग सेक वाई, क्या होती है लॉग सेक वाई, और इसकी भी हो जाएगी लॉग एक्स। अब देखो जब दोनों तरफ लॉग आ जाए तो आपने लॉग सी लिखना होता है, तो ये बनेगा log sec y equal to, ये देखो क्या बन रहा है log m plus log n. इसको भी मॉड में रख सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि नहीं रखना, आपकी मर्जी है, रखो नहीं रखो एक ही बात है। Log m plus log n होता है लॉग एम एन, तो ये बनेगा लॉग सी एक्स। तो दोनों तरफ एंटी लॉग लगाओगे तो लॉग लॉग कैंसिल हो जाएगा, तो सेक वाई हो जाएगा सी एक्स। ये हो गया हमारे आज के क्वेश्चंस कंप्लीट। कल हम स्टार्ट करेंगे वेक्टर्स।